Hello everyone, welcome back to our channel future study. तो गाइस, इस वीडियो में जो सेमेस्टर फर्स्ट के स्टूडेंट है, DU SOL NCWEB student है, जो आपके सब्जेक्ट है हिस्ट्री, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आंसर बताने जा रहे हैं। और इसमें जो आपकी हिस्ट्री Discipline Subject है, BA Program student के हैं, ये आपके सामने सब्जेक्ट नेम लिखा ही है। और इसमें जो हमने आपका जो यूनिट थर्ड ये कंप्लीट करा देंगे इस वीडियो में। इससे पहले जो हम क्लास बाकी की जो क्लासेस हुई है आपको सेकेंड यूनिट एंड आपकी फर्स्ट यूनिट हमने कंप्लीट करा चुकी है, तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड ये जो हमारी क्लास है सिक्स है, इसमें आपको हम यूनिट थर्ड कंप्लीट करा देंगे। इससे पहले ये दोनों क्लासेस आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो क्वेश्चन देखिए किस टाइप से पेपर में पूछे जाएंगे। हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति तथा उसके पतन के कारणों का वर्णन कीजिए। तो इसमें आपको इसकी उत्पत्ति कैसे हुई और जो इसके पतन के क्या-क्या कारण थे ये बताना है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, हड़प्पा सभ्यता की अर्थव्यवस्था तथा धर्म पर एक निबंध लिखिए। तो इनकी सभ्यता के बारे में, हड़प्पा जो अर्थव्यवस्था थी और धर्म थी उसके बारे में बतानी है। एंड आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के शहरीकरण की मुख्य विशेषता का वर्णन कीजिए। हड़प्पा सभ्यता में टाउन प्लानिंग को परिभाषित करें। तो ये दोनों क्वेश्चन एक ही है, आपको ये वाला वर्ड लिख के आया या शहरीकरण लिख के आया या नगरीयकरण, तो आपको आंसर यही लिखना है। तो आप ये समझ लीजिएगा क्वेश्चन किस टाइप से आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसके बाद जो हमारी यूनिट आएगी फोर यूनिट हम कंप्लीट करा देंगे। हमने फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड इस वीडियो में कंप्लीट कराने जा रहे हैं। तो आपको क्वेश्चन पता चल गया किस टाइप से आएंगे, आपके सब्जेक्ट क्या है, BA Program के हिस्ट्री और Discipline है। तो क्वेश्चन के जो आंसर है यहाँ से स्टार्ट होने जा रहा है। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन को समझिए, हड़प्पा सभ्यता पेपर में लिख के आई है, आपको सिंधु घाटी की सभ्यता लिख के, दोनों का मतलब सेम होता है। तो ये नहीं कहना कि जो सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में पूछा गया तो इसमें हम क्या लिखें, हड़प्पा और सिंधु घाटी दोनों सेम है, ठीक है। तो इसकी जो सभ्यता की उत्पत्ति कैसे हुई है, तो यहाँ देखिए, पाषाण युग की समाप्ति के बाद धातु के प्रयोग का युग आरंभ हुआ। तो जो पाषाण युग था इसके बारे में आपको हमने सेकंड यूनिट में बताया, इस जो इसकी खत्म हो गई ना, तो इसके बाद जो किसका प्रयोग होने लगा, जो धातु है उसका प्रयोग होने लगा। सबसे पहले मनुष्य ने तांबे का प्रयोग किया, फिर कांस्य तथा अंततः लोहे का प्रयोग में लाया। तो सबसे पहले जो लोग होते थे ना वहाँ के, तो जो तांबे का प्रयोग करते थे, फिर कांस्य का प्रयोग करने लगे, फिर उसके बाद जो लोहे का प्रयोग करने लगे। किंतु पाषाण उपकरणों का उपयोग, उपयोग पूर्णतः बंद नहीं हुआ। तो जो ये धातु युग आने के बाद जब भी जो पाषाण युग के जो उपकरण होते हैं ना, हथियार होते हैं, उसका भी बंद नहीं हुआ था। लंबे समय तक मनुष्य ने तांबे तथा पत्थर के उपकरणों का साथ-साथ प्रयोग किया। तो इन दोनों का साथ-साथ प्रयोग किया काफ़ी समय तक। भारत के विभिन्न भागों में कई ऐसी संस्कृतियां प्रकाश में आई है जिसमें पत्थर तथा तांबे का उपयोग साथ-साथ दिखाई देता है। तो जो पाषाण युग के हैं एंड जो नव पाषाण के, वो सभी के साथ साथ उपयोग किए जाते हैं पत्थर और तांबे का। इन तमाम पाषाणिक कहा गया।
इसकी कला विधि अत्यंत विस्तृत है। ये हड़प्पा सभ्यता तथा उत्तर हड़प्पा काल तक फैली है और ये हड़प्पा सभ्यता लेकर उत्तर जो हड़प्पा काल है ना वहाँ तक ये फैली है। सिंधु और उसकी सहायक नदियों के उपजाऊ मैदान में भारत की कांस्य काल की प्राचीन सभ्यता का उदय हुआ था। तो जो सिंधु घाटी है वहाँ की जो नदियाँ है ना, वहाँ पर जो उपजाऊ मैदान होते हैं, जो भूमि होते हैं ना, तो वहाँ पर किसका उपयोग किया था, तो जो भारत की कांस्य काल है ना उसका प्राचीन सभ्यता का जो उदय हुआ है वहाँ पर, जिसको सम्माननीय है सिंधु सभ्यता कहा जाता है, जिसे सिंधु सभ्यता कहा जाता है या हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। तो आपको समझ में आया कि हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति कैसे हुई है, सिंधु सभ्यता की कैसे हुई है। सिंधु सभ्यता भारत की प्राचीनतम नगरीय सभ्यता है, उसका संबंध कांस्य काल से है। तो ये क्या है, जो भारत की प्राचीन जो नगर है ना उसकी सभ्यता और इसका संबंध कहाँ से लिया जाता है, जो कांस्य काल होता है ना वहाँ से। ये सभ्यता पूर्ण विकसित तथा नगरीय सभ्यता के रूप में प्रकाश में लाई, जो भारतवर्ष के प्रथम नगरीकरण को प्रामाणिक करती है। और इसमें ना नगरीकरण की बात की जाएगी आगे टॉपिक में भी। सिंधु सभ्यता एक विशेष वातावरण में मानव जीवन के स्वयं विकास को दर्शाती है और जो सिंधु सभ्यता के जरिए ना जो मनुष्य है उसका विकास होता है। भारत प्रारंभ से ही अनेक संसाधनों में उन्नति कर ली है, वह संसाधनों ने अनजान नहीं था। अतः भारत को हम प्रारंभ से ही बालक के रूप में नहीं था फिर एक प्रो के रूप में देख सकते हैं। कहने का भाव यह है कि भारत में गौरवशाली इतिहास में हम भारत को हड़प्पा सभ्यता से ही एक विकसित रूप में देख रहे हैं। तो जो हड़प्पा सभ्यता का जो काल था, सिंधु सभ्यता का, जब से जो भारत है ना अपनी उन्नति कर रहा है, अपना विशाल अपना विकास विकसित कर रहा है अपने रूप में, उसे देखा जा सकता है। और ना केवल सुंदर वस्त्र की रचना है बल्कि आज की सभ्यता के उपयोगी और विशेष चिन्ह अच्छे हम्मों और नालियों को भी तैयार किया। तो जो भारत है ना आज के जो समय में अच्छी नालियाँ और जो सभ्यता होती है उन सबको तैयार किया गया है। भारत की रचनाओं में इसको देखा जा सकता है सुंदर रूप से वस्त्र और वस्त्र के भी जो निर्माण किए गए। तो यहाँ पर फाइनली इसकी जो उत्पत्ति है, अगर आपके पेपर में सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति या हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति कैसे हो, उसका विकास कैसे हो, तो ये लिखना है। एंड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है ना, हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषता, अगर आपके पेपर में विशेषताएं पूछी जाए तो अभी से हम जितने भी पॉइंट बताएंगे वो सभी आपको लिखना है, लेकिन एक अलग-अलग क्वेश्चन भी आपके पेपर में आ सकता है अलग टाइप से। तो समझ में आए क्वेश्चन आपके सामने, हड़प्पा सभ्यता की प्रमुख विशेषता है जो निम्नलिखित होती है, यहाँ पर पॉइंट लिखे देखिए। और इस पॉइंट के अलावा भी ना अगर आपके पेपर में ये वाला क्वेश्चन आ सकता है कि जो हड़प्पा सभ्यता के नगर में निर्माण एवं भवन निर्माण, मतलब इसकी जो योजना बतानी, इसका क्वेश्चन पता है क्या बनेगा आपका, जो शहरीकरण वाला क्वेश्चन बताया था ना, ये क्वेश्चन इसमें बनेगा। तो इसमें आपको ये आंसर लिखना है जो ये ऊपर हमने एक बताया था आपको, ये क्वेश्चन नंबर जो आपका सेवन है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको ये नगरीयकरण के बारे में लिखना है। तो आपको क्वेश्चन समझ में आ गया, चलिए आंसर बताते हैं।
योजनाबद्ध नगरों एवं भवनों का निर्माण इस सभ्यता की सर्वश्रेष्ठ विशेषता है। सभी प्रमुख नगर जिसमें हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल तथा कालीबंगा सभी प्रमुख नगर नदियों के तट पर बसे थे। इन नगरों में सुरक्षा के लिए चारों ओर पर कोटा दीवार का निर्माण कराया जाता था। तो जो मोहनजोदड़ो के समय में जो हड़प्पा सभ्यता है, उनके समय में जो नगर और भवन निर्माण की विशेषता सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है और उन्होंने अपनी सुरक्षा के लिए जो नदियों के किनारे अपने घर बसाए थे और वहाँ पर जो दीवारें भी बनाए जाते थे। प्रत्येक नगर में चौड़ी एवं लंबी सड़कें थी। चौड़ी सड़कें एक दूसरे को शहरों को जोड़ती थी। तो जो उनके नगर जो चौड़ी होती थी, जो आपकी गलियां कह सकते हो, उसकी सड़कें कह सकते हो, और दोनों शहरों को जोड़ती थी। सिंधु घाटी सभ्यता में कच्चे पक्के छोटे बड़े सभी प्रकार के भवनों के अवशेष मिले हैं। तो वहाँ उस सभ्यता में ना जो छोटे से लेकर बड़े से लेकर मोटे जो सभी प्रकार के जो अवशेष होते हैं ना भवनों के मिलेंगे, सभी प्रकार के वहाँ पर मकान हुआ करते थे। भवन निर्माण में सिंधु सभ्यता के लोग दक्ष थे। उनकी जानकारी प्राप्त भवन वेशों से होती है। इनके द्वारा निर्मित मकानों में सुख सुविधा की पूर्ण व्यवस्था थी। भवनों का निर्माण भी सुनियोजित ढंग से किया जाता था। तो जो इनकी भवन निर्माण थे ना, उनको सुख सुविधा पूरी तरह से अच्छी तरह से मिल रही थी और उनका जो भवन का निर्माण है ना, ये कहते हैं ना जो एक योजना तरीके से बनाया जाता था। प्रकाश व्यवस्था के लिए रोशनदार एवं खिड़कियां भी बनाई जाती थी। जो आप प्रकाश कहते हैं, जो रोशनी चाहिए उसके लिए उनको खिड़कियां भी बनाई जाती थी। रसोई घर, स्नानागार, आंगन एवं भवन कई मंजिल के होते थे। दीवार ईंटों से बनाई जाती थी। भवन घरों में भी बनाए जाते थे। लोथल में ईंटों से बना एक हौज मिला है। तो जो वहाँ पर ना देखो स्नानागार नहाने के लिए आंगन बनाए जाते थे। भवन जो भवन होते ना कई मंजिल के, मतलब दो ताला चार ताला बनाए जाते थे और जो ईंटों से बनाए जाते थे। और घरों में ना जो एक कहते हैं ना कुएं भी मिले हैं, वहाँ पर एक जो ईंटों से बने हुए मिलते हैं हौज। तो ये तो हुआ, आज इसको आपको परिचय में लिखना है। अगर आपका क्वेश्चन आता है हड़प्पा के नगर निर्माण के या भवन निर्माण के बारे में बताइए, शहरीकरण के बारे में बताइए, तो परिचय में लिखिएगा। और इसके बाद जो आपका पॉइंट स्टार्ट होने जा रहा है, विशाल स्नानागार, मतलब कि वहाँ पर जो स्नान करने के लिए काफ़ी सुविधाएं थी। देखिए मोहनजोदड़ो में उत्खनन से एक विशाल स्नानागार मिला जो अति भव्य है। स्नान कुंड से बाहर जल निकासी की उत्तम व्यवस्था थी। तो जो आप वहाँ के नहाने के या बाथरूम आप कह सकते हैं, तो वहाँ से जो बाहर पानी जाने की भी ना जो व्यवस्था थी, समय समय पर जल स्राव की सफाई की जाती थी और जो पानी जहाँ जमा होते हैं इकट्ठा उनकी सफाई की जाती थी। स्नाना नगर के निर्माण के लिए उच्च कोटि की सामग्री का प्रयोग किया गया था और जो इसको बनाने के लिए एक अच्छी सामग्री जो उच्च कोटि की होती है उसका प्रयोग किया गया था। इस कारण आज भी 500 वर्ष बीत जाने के बाद उसका अस्तित्व विद्यमान है। तो 500 वर्ष बाद भी उसका अस्तित्व मतलब उसकी पहचान अभी तक बनी हुई है।
सेकंड पॉइंट है आपका अन्न भंडार। हड़प्पा नगर के उत्खनन में यह के किले के राजमार्ग में दोनों और छः छः की पत्तियां वाले अन्य भंडार के अवशेष मिले हैं। अन्य भंडार की लंबाई 18 मीटर और चौड़ाई 7 मीटर थी। तो जो अन्न भंडार का मतलब होता है जहाँ पर आप अनाज को सेफ्टी से रखते हैं, तो वो उनकी जो लंबाई चौड़ाई कैसे बनाई जाती थी, तो यहाँ पर लिखे छः छः की और ये 18 मीटर और 7 मीटर चौड़ी होती थी। इसका मुख्य द्वार नदी की ओर खुलता था और इसका जो गेट होता है कहाँ नदी की ओर खुलता था। ऐसा लगता है कि जल मार्ग से अन्न लाकर यहाँ एका-, एकत्रित किया जाता था। तो मतलब कि ऐसा उनको लगता है जो नदी की ओर खुलता है कि जो नदियों के द्वारा जो आपको अनाज लिया के और वहाँ पर रखा जाता था, इकट्ठा किया जाता था। सभ्यता उस समय इस प्रकार के विशाल अन्न भंडार ही राजकीय कोषागार के मुख्य रूप है और ये एक महत्वपूर्ण रूप के जरिए देखा जाता है। थर्ड पॉइंट है इसका जल निकास प्रणाली, मतलब कि वहाँ पर जो जल पानी निकालने की जो अच्छी व्यवस्था थी। सिंधु घाटी की जल निकास की योजना अत्यधिक उच्च कोटि की थी। नगर में नालियों का जल बिछा हुआ था। सड़क और गलियों के दोनों ओर ईंटों की पक्की नालियां बनी हुई थी। मकानों की नालियां सड़कों या गलियों की नालियों से मिला, मिल जाती थी। तो वहाँ पर आपको पता चला कि जो एक अच्छी योजना के तरीके से उच्च कोटि की बनाई जाती थी जल निकास के लिए, और जो नगर और नालियाँ होती ना दोनों आपस में बिछे होते थे और दोनों सड़कों को मिलाते थे, गलियों को मिलाते थे और वहाँ की जो पक्की ईंटों से बनाई जाती थी नालियाँ और जो मकान की सड़कें हैं ना और गलियाँ उन दोनों को मिला दिया जैसे जहाँ पर पानी इकट्ठा हो सके और वहाँ से निकला जा सके। नालियों को ईंटों और पत्थरों से ढकने की व्यवस्था भी थी। इन्हें साफ करने स्थान स्थान पर गड्ढे या नलकूप बने हुए थे। तो जो इनकी जो नालियों को बनाने के लिए पत्थर से ढक दिए जाते थे, जिससे ये होता ना कि गंदगी ना दिखे, और इन्हें साफ करने की जो व्यवस्था भी थी। इस मालकूपों में कूड़ा करकट जमा हो जाता था और जो एक कूड़े करकट जो कहते कचरे जमा करने के लिए एक डब्बे भी बनाए जाते थे और नालियों का प्रवाह अवरुद्ध नहीं होता था और ये गंदा नहीं होता था और ये रुकता नहीं था। नालियों के मोड़ और संगम पर ईंटों का प्रयोग होता था। जहाँ नालियों की मोड़ होती है उसका एक प्रयोग किया जाता था ईंटों का। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो चुका है। अगर शहरीकरण के बारे में पूछे तो एंड सेकंड पॉइंट आपका हेडिंग है हड़प्पा सभ्यता का सामाजिक जीवन। क्वेश्चन आ सकता है कि जो हड़प्पा सभ्यता का सामाजिक जीवन किस प्रकार था, वर्णन कीजिए, या आपकी विशेषता में ही ये क्वेश्चन बनेगा है, ठीक है। हड़प्पा जैसी विकसित सभ्यता एक मजबूत कृषि ढांचे पर ही पनप सकती है। हड़प्पा के किसान नगर की दीवारों से सीमित नदी के पास मैदान में रहते थे। तो जो हड़प्पा सभ्यता का जो लोग होते हैं ना, वो कृषि के लिए पनपते थे, वहाँ की कृषि के लिए मान्यता है। और वो कहाँ रहना पसंद करते तो जो नगर की जो दीवार है ना, नदियों के पास के मैदान में रहते थे। ये शिल्पकारों, व्यापारियों, अन्य शहर में रहने वाले के लिए अतिरिक्त अन्य पैदा करते थे। और जो शिल्पकार होते, व्यापारी होते, जो शहर में रहते हैं ना, तो उनके लिए ये अनाज जो पैदा करते थे, उगाते थे।
किसी के अलावा ये लोग बहुत से अन्य कलाओं में भी विशेष रूप से निपुण थे। मतलब जो खेती बाड़ी के अलावा भी बहुत सारी जो कला है उन सब में इनका बहुत ही ज़्यादा योगदान है। घरों के आकारों में भिन्नता को देखते हुए कुछ विद्वान का मत है कि हड़प्पा समाज वर्गों में बटा था और जो घरों की विभिन्नताएं होती है अलग अलग तरीकों से बनाई जाती है, तो इससे अनुमान लगाया जाता है जो हड़प्पा समाज है ना कई वर्गों में बांटा गया है। तो इसके जो पॉइंट देखिए, इस हेडिंग आपको समझ में आ गया, इसको परिचय में आपको क्या लिखना है एंड यहाँ के पॉइंट देखिए। भोजन, सबसे फर्स्ट पॉइंट है भोजन। हड़प्पा संस्कृति के लोग भोजन के रूप में गेहूं, चावल, तिल, मटर आदि का उपयोग करते थे। लोग मांसाहारी भी थे। तो आपको पता चला वो क्या क्या चीज़ें खाते थे, जैसे चावल, तिल, मटर, गेहूं, ये जो आप खाते हो वही लिख सकते हो यहाँ पर। और वो जानवरों का भी जो शिकार करके खाते थे, फलों का भी प्रयोग करते थे, ठीक है। खुदाई से बहुत सारे ऐसे बर्तन मिले हैं जिसका आकार एक प्रकार के खाद्य व पेय सामग्री की विभिन्नता का पता चलता है। पीसने के लिए चक्की का प्रयोग करते थे। तो जो आपको पता ही है, जो आटा पीसने के लिए चक्की का भी प्रयोग किया जाता है। तो ये सभी जो आप आज के डेट में खाते पीते हो उसका प्रयोग करते हैं, सभी आप इसमें लिख सकते हैं इनके भोजन में, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट एंड जो आपका सेकंड पॉइंट है वस्त्र, कि मतलब उस समय के जो लोग थे ना कपड़े क्या पहनते थे। सिंधु घाटी के निवासियों की वेशभूषा के संबंध में कहा जाता है कि महिलाएं घाघरा साड़ी एवं पुरुष धोती एवं पगड़ी का प्रयोग करते थे। तो आपको पता चला जो महिलाएं क्या पहनती थी, साड़ी या घाघरा कह सकते हैं जो स्कर्ट होता है, एंड जो पुरुष के लिए धोती और पगड़ी का प्रयोग होता था। और वो पता है स्वयं हाथ से धागे बुनकर वस्त्र बनते थे और वो खुद से अपने हाथों से बनाकर उसे पहनते थे धागों को बुनकर। थर्ड पॉइंट जो आपका थर्ड पॉइंट है आभूषण एवं सौंदर्य प्रसाधन, मतलब कि उस टाइम के लोग जो आभूषण मतलब गहने पहनते थे अपने सुंदर दिखने के लिए। तो देखिए स्त्री पुरुष दोनों आभूषण धारण करते थे, जो पुरुष भी थे स्त्री भी दोनों ही पहनते थे। आभूषण में जो आभूषण में क्या क्या चीज़ें, हरा कंगन, अंगूठी, कनफूल, जो हसुली, कंडे, करधनी, पायल जेब आदि विशेष उल्लेखनीय। मतलब कि जो अंगूठी ले लो, गले में का ले लो, जो पायल ले लो, ये सभी चीज़ें पहनते थे। कई लड़ी वाली करधनी और हरा भी मिले हैं, जो करधनी होते जो कुछ होता होगा उस टाइम का जो उसे पहनते होंगे। आभूषण सोने, चांदी, पीतल, तांबे, हाथी दांत, हड्डी और पक्की ईंटों से बने होते थे। तो जो आभूषण जो गहने होते थे तो चांदी, सोने, पीतल, तांबा, जो हाथी के दांत होते हैं, हड्डियाँ होती है जो पशुओं की, उन सभी से बने होते थे। फिर बहुमूल्य धातु और जवाहरातों के आभूषण धारण करते हैं। स्त्री पुरुष दोनों श्रृंगार प्रेमी थे। धातु एवं हाथी दांत की कंघी एवं आईने का प्रयोग करते थे। तो दोनों को देखो, पुरुष भी और जो महिला भी, दोनों को श्रृंगार प्रेमी थे। उन्हें श्रृंगार से बहुत ज़्यादा प्रेम था। जो हाथी के जो दांत होते हैं ना, उससे वो कंघी भी बनाए और आईना भी बनाए, शीशा। केश विनियम उत्पन्न प्रकार का था। जो केश विनियम होते जैसे केशों को रंगने का भी उनमें प्रकार था। खुदाई से काजल लगाने की एक अहम ओठों को रंगने के अनेक छोटे छोटे पात्र मिले। तो जो उनको खुदाई किया गया ना, उनसे ये भी पता चलता है कि आंखों में काजल लगाते थे, ओठों में जो कहते हैं लिपस्टिक वो भी लगाए जाते थे उस समय में। और फोर पॉइंट है आपका मनोरंजन। सिंधु सभ्यता के लोग मनोरंजन के लिए विभिन्न कलाओं का प्रयोग करते थे। वो जानवरों की डोर, शतरंज खेलते थे। नृत्य गान की मूर्ति हमें हड़प्पा संस्कृति में नाच गाने के प्रचलन को बताते मिट्टी एवं पत्थर के पास से मिले हैं। तो आपको पता चला वहाँ पर अपनी जो इंटरटेनमेंट के लिए जो दौड़ लगाते थे, जानवरों की जो खेलते थे और नाच गाने होते थे और जो वहाँ के जो पासे होते उस उसके साथ भी खेलते थे। आपका फोर फिफ्थ पॉइंट है प्रौद्योगिकी ज्ञान। सिंधु सभ्यता के लोग का भवन निर्माण, विशाल अन्य भंडार, जल निवासी व्यवस्था, सड़क व्यवस्था देख देखकर उनकी तकनीकी का ज्ञान बहुत रहा होगा। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि मिश्रित धातु बनाना जानते थे। उनकी मूर्तियां एवं आभूषण बहुत खूबसूरत है। तो उन्हें इस जमाने की जो आप कह सकते हैं इन सबका ज्ञान हो चुका था, क्योंकि वहाँ की जो सड़क योजना थी, भवन निर्माण थी और जो उनके जल के निवास थे काफ़ी सुंदर और काफ़ी अच्छे तरीके से बनाया जाता था। जो मूर्ति आभूषण सबकी जो खूबसूरत की पहचान थी। सिक्स पॉइंट है मृतक क्रम, मतलब कि जो आदमी मर जाता है उसका अंतिम संस्कार भी किया जाता था। इस काल में भी शवों के जमीन में दफनाया जाता था। शवों के साथ पूरा पाषाण काल के सम्मान, भोजन, हथियार, गृह पात्र तथा अन्य उपयोगी वस्तुएं भी साथ में रख दी जाती थी। मृतकों की कब्रों के ऊपर बड़े बड़े पत्थर भी रख दिए जाते थे, जिनको रखने का मुख्य उद्देश्य मृतकों के सम्मान देना था। तो उस समय में जो उन्हें दफनाया जाता था उनके उनके लिए ना देखो खाने से लेके पीने से पहनने की सभी चीज़ें उनके साथ दफना दी जाती थी। उन्हें लगता था कि इनका ये उपयोग करेंगे। और जो उनको दफनाने के बाद ना उनके जो कब्र होते हैं उनके ऊपर बड़े बड़े पत्थर रख दिए जाते थे। इससे उनको ये पता चलता है कि उन्हें सम्मान दिया जा रहा है। सेवन पॉइंट है इसका चिकित्सा विज्ञान। सिंधु सभ्यता के निवासी विभिन्न औषधियों से परिचित थे। तो जो औषधियाँ होती है, जो पेड़ पौधों से प्राप्त होती है, उन सबका उन्हें ज्ञान था। हिरन, बारहसिंगा के सींगों, नीम की पत्तियां, शिलाजीत का औषधि की तरह प्रयोग करते थे। तो जो नीम की पत्तियां होती है, जो हिरन होते हैं, उनके सींग होते हैं, उन सभी का प्रयोग औषधि के रूप में करते थे। सिंधु सभ्यता में खोपड़ी की शल्य चिकित्सा के उदाहरण भी कालीबंगा अहम लोथल से प्राप्त होते। समुद्र फैन झाग भी औषधि के रूप में प्रयोग में लाया जाता था। तो जो समुद्र होते हैं वहाँ से जो झाग कहते हैं, फेन कहते हैं, वो सब भी उसको औषधि के रूप में प्रयोग में लाया जाता था। ठीक है, तो यहाँ पर ये सामाजिक जीवन खत्म हो गया। अब आपका नेक्स्ट टॉपिक है जो हड़प्पा सभ्यता का आर्थिक जीवन, जो अर्थव्यवस्था थी किस टाइप से थी। तो ये आपसे क्वेश्चन जो हम बता रहे हैं सारे क्वेश्चन आपको अलग-अलग पूछे जाएंगे पेपर में, हो सकता है तो, और नहीं तो आपको हड़प्पा सभ्यता का जो विशे-, विशेषता है पूछे ना, तो आप इन्हीं में से छोटे-छोटे पॉइंट लेके आप लिख सकते हैं, आपको इतना लॉन्ग आंसर लिखने की जरूरत नहीं है।
कृषि। हड़प्पा युग में सिंधु नदी में बाढ़ आती थी जो भूमि को अधिक उपजाऊ बना देती थी। सिंधु घाटी के लोग बाढ़ के उपजाऊ भूमि में नवंबर के महीने में गेहूं और जौ की बुआई करते थे। तो जो कृषि थी ना, खेती बाड़ी जो हड़प्पा के लोग करना स्टार्ट कर देते सिंधु घाटी के, और जो सिंधु नदी इसमें बाढ़ भी आती थी और उनको जो खेती का महीना क्या था, नवंबर के महीने में जो गेहूँ और जौ उगाते थे उनकी उपजाऊ भूमि थी। अपनी फसल के महीने में बाढ़ आने से पहले काट लेते थे और जो उनका जो बाढ़ है ना अप्रैल के महीने में आते थे तो उससे पहले वो अपने फसलों को काट लेते थे। खुदाई खुदाई में कोई हल या फावड़ा नहीं मिला, किंतु कालीबंगन में पूर्ण हड़प्पा अवधि के खेती बाड़ी के लिए उपयुक्त खेतों के अवशेष मिले हैं। तो जो उनका खुदाई में जैसे हल कहते हैं, फावड़ा कहते हैं, उससे जरिए वो नहीं करते थे, लेकिन जो उनके जो काली मंगर जो होते हैं ना हड़प्पा में, उनके खेती के बारे में उनको जानकारी मिली, उनको खेतों में अवशेष प्राप्त हुए हैं। खेतों में समकोण पर बनी कोरियो मिली है, जिससे पता चलता है कि खेत में एक समय में दो फसलें लगाना संभव था। तो कुछ ऐसे भी परिणाम मिले ना जिससे ये पता चलता है कि एक साथ ना दो दो फसलों को उगाया जाता था। सभ्यता हड़प्पा के लोग लकड़ी के बने हल का उपयोग करते थे और वो लकड़ी के बने हल का उपयोग करते थे। इसके परिणाम नहीं है कि हल को मानव या बैल खींचता था, शायद पत्थर की रात्रि के फसलें कटी जाती थी। तो देखो इसका जो हल का तो प्रयोग होता था, लेकिन ये इनका परिणाम प्राप्त नहीं है कि उसे बैल खींचता था या मनुष्य या मानव खींचता था वो हल को। ऐसा प्रतीत होता है कि नहरों द्वारा सिंचाई का प्रचलन नहीं था। हड़प्पा के मुख्य फसल भी गेहूं, जौ, कपास, तिल। इनका भंडारण विशाल धान्य कटोरियों में किया जाता था। बाढ़ के पानी का उपयोग खेतों की सिंचाई के लिए किया जाता था। तो देखो ऐसा कोई भी जो प्रतीक नहीं होता कि जो नहरों द्वारा सिंचाई की जाती थी या उसका प्रचलन था, लेकिन जो हड़प्पा है ना, जो बाढ़ के कारण ना उनकी खेती की जो सिंचाई की जाती थी और उनके फसलों में ना ज़्यादातर जौ, गेहूं, कपास और तिल इनका ही प्रयोग किया जाता था, इनको ही उगाया जाता था। आपका सेकंड पॉइंट है इसका पशुपालन। अन्य उपकरण व्यवसाय पशुपालन का था। बैल, गाय, सुअर तथा कुत्ते के अस्थित पंजे प्रचुर मात्रा में प्राप्त हुए, अतः वह पशु अवस्था पालते थे। गाय और भैंस का दूध प्रयोग किया जाता था। तो पशुपालन भी उस समय किया जाता था। जो आपको अलग अलग जानवर के नाम दिख रहे हैं, बैल, गाय, सुअर, कुत्ते, इन सब के जो पंजे के निशान मिले, अस्त्र मिले, तो इससे प्राप्त होता है। और उसमें ना पशु पालने की आवश्यकता शुरू हो चुकी थी और जो गाय भैंस होते हैं उनका दूध भी पिया जाता था उस समय काल के। तो जो आपका थर्ड पॉइंट है व्यापार। इस घाटी के निवासी आंतरिक तथा विदेशी दोनों प्रकार के व्यापार करते थे। तो देखो जो सभ्यता थी ना सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे, आंतरिक मतलब अंदर से भी और बाहर से, विदेशों से भी ना व्यापार दोनों तरीके से करते थे।
सोना लोहर तथा अनंतपुर की खानों से आता था। जो सोना कहाँ से आता था? तो ये अनंतपुर के जो खाने होते हैं वहाँ से प्राप्त किया जाता है। कुछ विद्वानों के अनुसार चांदी और रांगा अफगानिस्तान से आयात किए जाते थे और कुछ विद्वान ये बताते हैं जो आपकी चांदी होती है ना, यहाँ से अफगानिस्तान से प्राप्त किए जाते थे। तांबा और सीसा राजपूताना, जो तांबा और सीसा होते थे राजपूताना से और ईरान से मंगाए जाते थे। तो जो आपका फोर पॉइंट है कुटीर उद्योग, प्रमुखता कुम्हारों के द्वारा चक्र से निर्मित मिट्टी की मूर्तियाँ, खिलौने, बर्तन के अतिरिक्त ईंटों का बड़े पैमाने पर निर्माण किया जाता था। तो जो कुम्हार लोग होते हैं ना, उनके द्वारा जो मिट्टी के बर्तन बनाए जाते, खिलौने बनाए जाते थे और मूर्तियाँ बनाई जाती, इन सब का जो परिणाम वहाँ पर मिला है। चांदी के कलश पर सूत्र पर लिपटा हुआ कपड़ा मिला है, जिससे यह ज्ञात होता है कि कि यहाँ के निवासी सूत्र काटने और कपड़े बुनने का व्यवसाय भी करते थे। जो चांदी के कलश होते हैं, जो आप कलश के ऊपर ना उन्होंने सूती के जो वस्त्र होते हैं कपड़े लगाकर, इनसे ये पता चलता है कि जो उस समय कटाई बुनाई का काम भी शुरू हुआ था। कुछ मिट्टी के तक लीला प्राप्त हुई है, ऊनी वस्त्र भी बुनकर तैयार किए जाते हैं और कुछ मिट्टी के भी प्राप्त हुए, उनसे ये भी पता चलता है कि वहाँ पर ऊनी वस्त्र बनाए जाते थे, उनको तैयार किया जाता था। कुम्हार विभिन्न मिट्टी की वस्तुएं तैयार करते थे, अपनी जीविका चलाते थे। तो जो कुम्हार लोग थे जो मिट्टी के वस्तु बनाते थे, बर्तन बनाते थे और अपनी उससे जीविका, अपने जीवन यापन चलाते। खिलौना, मूर्तियाँ, कटोरियाँ, प्यालियाँ, मटकों का निर्माण किया जाता था। तो ये सब इन्हीं का निर्माण किया जा सकता है। सीप तथा हाथी दांत के आभूषण तैयार होते थे और जो आभूषण भी तैयार किए जाते थे हाथी दांतों के। आपका फिफ्थ पॉइंट है माप तौल वाट। तौल के लिए तराजू व बाट प्रचलित थे। मापने के लिए स्केल का प्रयोग करते थे जो सीप का बना होता था। तो वहाँ पर जो माप तौल कहते हैं, जैसे कि किलो के भाव में देखने के लिए तराजू होते थे और वो नापने के लिए कुछ भी स्केल होते थे और चिकने पत्थरों से बाट बनाए जाते थे। और जो चिकने पत्थर होते जो आप उसको तौलने के लिए रखते हैं कि जैसे एक किलो है कि दो किलो जब आप सब्जी लेते हैं तो उस टाइप के बनाए जाते हैं। कई ऐसे पत्थर प्राप्त हुए हैं जिसमें पता चलता है कि डाव उनके गुणों का प्रयोग होता था। तो यहाँ पर ये पॉइंट खत्म हो गया हड़प्पा सभ्यता का जो आर्थिक जीवन है या अर्थव्यवस्था है। अब आपका जो नेक्स्ट टॉपिक यहाँ से स्टार्ट हो रहा है हड़प्पा सभ्यता। तो जो आपका नेक्स्ट पॉइंट है हड़प्पा सभ्यता के धर्म। अगर आपका क्वेश्चन आता है कि हड़प्पा सभ्यता के धर्म के बारे में बताइए तो ये आपको पॉइंट लिखना है। मोहनजोदड़ो से पशु प्राप्ति की मोहरें प्राप्त हुई है जिस पर योगी का चित्र अंकित है। तो जो मोहनजोदड़ो से जो पशु के जो चित्र बनाए गए हैं उस पर जो प्राप्त हुए ना उसमें किसकी फोटो है, तो योगी की जो चित्र बनाए गए।
मुहर पर योगी का चित्र चारों ओरों से भैंस, बाघ, हाथी, गोंडा एवं हिरन से घिरा हुआ है, अतः योगी को आदि शिव कहा गया है। तो जो उनका चित्र बनाया गया उन पर जो उनके बीच में उनको बना के चारों ओर से जो हाथी, भैंस, गेंडा होते हैं उन सबकी बनाई गई है और उनको शिव का नाम जो कहा गया है उन्हें। लिंगोपासन के चिन्ह भी प्राप्त हुए हैं। हड़प्पा के लोग माँ देवी की पूजा करते थे। हड़प यहाँ हड़प्पा से प्राप्त हुई मिट्टी की मूर्तियों से ज्ञात होता है। तो वहाँ पर जो देखो हड़प्पा के लोग किसकी पूजा करते थे, तो देवी की पूजा करते थे, माँ देवी की। और जो हड़प्पा से प्राप्त जो मिट्टी की जो मूर्तियाँ है ना उससे ज्ञात होता है, उन पर उनकी फोटो बनाई होगी, उनको चित्र बनाया होगा। एक विशाल कार्य इमारत जिससे महान स्नाना कहा गया है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। ये धार्मिक स्नान या धार्मिक क्रियाकलापों के लिए काम में लिया जाता था, लिया जाता है। तो जो वहाँ से प्राप्त हुआ स्नाना, तो वहाँ से पता चलता है उनके क्रियाकलापों से कि धार्मिक विश्वास के लिए ही बनाए गए, तो उनका पूजा पाठ किया जाता है। यहाँ के लोग अंधविश्वास थे तथा ताबीज पहनते थे, और जो यहाँ के लोग थे अंधविश्वासी भी थे और वो ताबीज पहनते थे, जादू टोना में विश्वास करते थे। हड़प्पा सभ्यता के लोग पीपल के पेड़ की पूजा करते थे। इस सभ्यता से मंदिरों के कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं हुए। तो जो हड़प्पा सभ्यता के लोग पीपल का जो पेड़ होता है उसकी पूजा करते थे और जो मंदिर के जो साक्ष्य होते हैं ना वो कोई भी प्राप्त नहीं हुए। तो इसकी धर्म के ऊपर ये आपका क्वेश्चन आया तो आप ये पॉइंट लिखिएगा। एंड आपका हड़प्पा सभ्यता की लिपि, अगर लिपि के ऊपर क्वेश्चन आता है तो ये लिखिएगा। हड़प्पा सभ्यता के लोग लेखन कला तो जानते थे, जो हड़प्पा सभ्यता के लेखन करना मतलब लिखने की कला जानते थे। हड़प्पा सभ्यता के लेखों के पत्थर की मोहरों एवं अन्य वस्तुओं पर लगभग चार हजार लेख प्राप्त हुए हैं। तो वहाँ पर जो वस्तुएं हैं उनके पत्थर हैं वहाँ से मिले हैं तो उसमें चार हजार लेख मतलब लिखे गए हैं। थर्ड पॉइंट, हड़प्पा की लिपि वर्णों शब्दों पर आधारित ना होकर चित्रों पर आधारित है। तो जो हड़प्पा की लिपि जो वर्ण मतलब जो वर्ड में ना होकर जो चित्र के माध्यम से वहाँ पर आधारित की गई है। अभी तक हड़प्पा लिपि पढ़ी नहीं जा सकती, तो इसको अभी तक कोई भी पढ़ नहीं सका है। लिपि में चार सौ चिन्ह है जिसमें से पचहत्तर मूल है, अहम शेष उन्हीं के प्रकार है। तो चार सौ में से जो पचहत्तर है ना मूल है और बाकी जो बच गए तीन सौ पच्चीस वो उसके प्रकारों में आते हैं हड़प्पा की लिपि में। तो यहाँ पर फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर आपका कंप्लीट हो गया। देखो अभी तक हमने आपको इसकी लिपि भी बता दी, इसकी जो आर्थिक व्यवस्था भी बता दी, सामाजिक भी बता दी, जो नगरीय शहरी व्यवस्था है वो सभी आपको बता दी। अगर आपका इस पेपर में से किसी के ऊपर भी क्वेश्चन आता है तो आप इसे लिख सकते हैं अच्छे नंबरों से। और ये बाकी सब जितने भी आपको पॉइंट बताए यहाँ से एंड तक ये सारे जो हड़प्पा सभ्यता, सिंधु सभ्यता की जो विशेषता है उसके अंदर आती है। अब आपको लास्ट जो क्वेश्चन बताया कि जो हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ, इसके ऊपर आपको बताना होगा। तो चलिए उस क्वेश्चन का आंसर आपको बताते हैं।
तो क्वेश्चन आपके सामने, हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारणों का वर्णन करें या हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ। तो यहाँ से उत्तर आपका स्टार्ट होने जा रहा है। देखिए, हड़प्पा सभ्यता के पतन के संदर्भ में कोई संतोषजनक परिणाम नहीं मिला है। पतन के संदर्भ में अनेक इतिहासकारों का एक मत नहीं है, बल्कि अलग-अलग है। फिर भी कुछ ऐसे परिणाम मिले हैं जिसके द्वारा अनुमान लगाया जाता है कि हड़प्पा सभ्यता का पतन निम्न कारणों से हुआ होगा, जो इस प्रकार है। तो देखो, जो हड़प्पा सभ्यता का जो पतन का कोई भी एक जैसे कहते हैं ना अस्तित्व नहीं प्राप्त हुआ है, कुछ अनुमान लगाए गए हैं कुछ लेखकों के अकॉर्डिंग कि वो मानते हैं इस, इस कारण से हुआ, तो कोई कहता है इस कारण से हुआ। तो वही पॉइंट यहाँ पर देखिए। तो जो आपका फर्स्ट पॉइंट है बाढ़, कि बाढ़ के कारण हड़प्पा सभ्यता का पतन हुआ है। हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख नगर नदियों के किनारे बसे थे, जिसमें प्रतिवर्ष बाढ़ आती थी। बाढ़ से प्रतिवर्ष छठी होती थी, इसलिए वे मूल स्थान को छोड़कर अन्य स्थान पर रहने के लिए विवश हो गए थे। तो देखो, जो हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी नगर नदियों के किनारे नदियों के किनारे अपने घर बसाते थे और वहाँ पर ना प्रतिवर्ष मतलब हर साल जो बाढ़ आती थी, जिसके कारण ना उनकी काफ़ी ज़्यादा जो नुकसान होती थी और वो अपने स्थान को छोड़ के दूसरे स्थान में जाने के लिए ना मजबूर हो चुके थे। तो एक कारण ही है। सेकंड है महामारी। मोहनजोदड़ो से प्राप्त नल कंकालों का परीक्षण के पश्चात ये निष्कर्ष निकलता है कि हड़प्पा निवासी मलेरिया महामारी जैसा अनेक प्राकृतिक आपदाओं के शिकार हुए होंगे। इस बीमारियों के कारण ही उनके जीवन का अंत हो गया होगा, इस जिसके फलस्वरूप हड़प्पा सभ्यता का पतन हो गया होगा। तो वहाँ के जो मोहन वहाँ के जो मोहनजोदड़ो इससे ये प्राप्त हो रहा है, जो कंकालों का जो प्रशिक्षण करने के बाद ना कि जो वहाँ पर बीमारियाँ फैल गई थी, जैसे मलेरिया बीमारी होती है या जो प्राकृतिक आपदाएं होते हैं वो शिकार होते हैं, इनके जरिए इनको बीमारी के कारण इनकी जो इनका जीवन का अंत हो गया और इनकी सभ्यता खत्म हो चुकी थी। थर्ड पॉइंट है आपका बाह्य आक्रमण। पुरातात्विक स्रोतों से ज्ञात होता है कि हड़प्पा निवासियों पर बाहरी आक्रमण हुए होंगे, वहां के लोगों की हत्या कर दी गई होगी, जिसके कारण इस सभ्यता का पतन हो गया। तो कुछ ऐसे भी बताते हैं कि जो हड़प्पा सभ्यता पर जो युद्ध हुए हैं, हमले किए गए हैं बाहर के क्षेत्रों के द्वारा, जिसके कारण उनकी हत्या की गई और वो सब मर गए तो पतन हो गया। एंड आपका नेक्स्ट पॉइंट है जलवायु परिवर्तन। प्रारंभ में हड़प्पा सभ्यता के क्षेत्रों में काफ़ी बारिश होती थी और घने जंगल भी थे। बाद में जंगलों को काट काटा गया होगा, जिससे जलवायु परिवर्तन हुआ होगा और नदियां सूख गई होगी, जिससे ये सभ्यता का पतन हो गया होगा, पतन हो गया होगा। तो देखो, जो वहाँ पर पहले पता है जलवायु परिवर्तन होते रहते थे समय समय पर और काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर बारिश होती थी और घने जंगल होते थे, लेकिन धीरे धीरे जो जंगलों को काट दिया गया, जिससे कारण ये हुआ ना कि जलवायु परिवर्तन हुआ, जिससे नदियाँ सूख गई है और जिससे उस सभ्यता का पतन हो गया है। तो यहाँ पर फाइनली इसका क्वेश्चन का आंसर आपका कंप्लीट हो गया।
इसमें आपको इसकी विशेषताएं बता दी, इसकी जो पतन बता दिया, जो शहरीकरण होते हैं उसके बारे में बता दिया, इसका आर्थिक, धार्मिक, राजनीतिक, सभी सामाजिक सभी आपको क्वेश्चन का आंसर मिल गए। इस यूनिट को हमने कंप्लीट करा दिया, यूनिट थर्ड। इससे पहले unit first and second complete कराते, अब थर्ड भी कंप्लीट हो गया। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक से जरूर कीजिएगा और चैनल पर नहीं हुआ तो प्लीज़ सब्सक्राइब।